नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 21 सितंबर का करंट अफेयर, जिसमें हम कवर करते हैं The Hindu न्यूज़पेपर को और पीआईबी को। PIB that is press information bureau, Bharat सरकार की सरकारी वेबसाइट। और दो चार दिन आपको हमारा जो करंट अफेयर है वो थोड़ा सा शाम को आठ बजे के आसपास या नौ बजे के आसपास मिला करेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम का, because of some reason, ठीक है। तो और बाकी हमारा जो पीडीएफ है मंथली वो आप सभी को पता है, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है डेली The Hindu notes पे अवेलेबल रहता है। और हमारा करंट अफेयर आपके सभी एग्जाम के लिए काम का रहता है, चाहे UPSC का कोई भी एग्जाम हो, एनडीए, सीडीएस, सीएपीएफ या फिर किसी भी राज्य का PCS एग्जाम हो, या फिर कोई भी वनडे एग्जाम एसएससी या बैंकिंग का, ठीक है। तो लीजिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे 21वीं आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक कहां पे होती है? वियतियाने। ये क्या है? ये लाओ पीडीआर, लाओस जो सुना होगा ना आपने, लाओस, लाओस की कैपिटल है वियतनाम में, कोई देश नहीं है, ये मत सोचना कि ये वियतनाम है, नहीं, ये लाओस की कैपिटल है। तो हमारे जो भी ये जो एशियन ईस्ट जो नेशन होते हैं ना हमारे, उनके देशों के नाम और नाम के साथ साथ उनकी राजधानियां भी याद रखना, ठीक है। कैपिटल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनता है। मैप के लिए मैं आप सभी बच्चों को बोलता हूं कि देखो, वैसे तो हमारा डेली का वीडियो होता है, उसमें हम मैप भी लेके आते हैं और पीवाईक्यू भी लेके आते हैं आप सभी के लिए, ठीक है। लेकिन मैं आपको यही बोलता हूं, एशिया को तो रट लेना अच्छे से, क्यों? क्योंकि हम एशिया में रहते हैं और UPSC दो तीन सवाल अगर पूछते हैं, अगर मान लिया चार मैप के सवाल है तो आपको दो से तीन सवाल तो एशिया के ही मिल जाएंगे, ठीक है। तो टेंशन मत लो, हम लोग मैप भी कवर करवाते हैं। तो देखो, सबसे खास बात तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि ये इक्कीसवीं आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक है, कहां पे होती है ये पता होना चाहिए। और फिर आसियान के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन की इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, ये कब बनता है, है ना। वैसे देखो हमारा जो पुराने वीडियो पीडीएफ है ना, उसमें हम डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ आसियान को कवर कर चुके हैं, ठीक है। तो टेंशन मत लो, पुराने पीडीएफ डाउनलोड करो, मंथली वीडियो को देखो, मजा आएगा आपको, ठीक है। उसके बाद में भारत ने वैश्विक सुरक्षा सूचकांक 2024 में टीयर वन का दर्जा हासिल किया है। और इसको कौन लेके आता है? अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ द्वारा ये बिल्कुल प्रकाशित है। और इसमें पांच जो पिलर हैं इसके, वो बिल्कुल याद रखना, कानूनी, तकनीकी, संगठनात्मक क्षमता विकास और सहयोग, ठीक है गाइस। तो याद रख लेना थोड़ा सा, टीयर वन इसमें मिलता है भारत को सूचकांक में, ठीक है। उसके बाद में हम बात करेंगे, चार देश हैं जो हमारा जो बिग कैट अलायंस वाला, ठीक है, जो भारत ने लॉन्च किया था, तो उसके चार देश जो हैं वो अभी सदस्य बने हैं। भारत ने हमारा जो पीआईबी होता है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, जो सरकार की सरकारी वेबसाइट है, सरकार की जो नीतियां होती हैं वहां पे पब्लिश होती हैं, तो उसमें बिल्कुल मेंशन था, ठीक है। तो हमें बिल्कुल ध्यान रखना है कि भारत, निकारागुआ और निकारागुआ और इस्ताविनी और दूसरा सोमालिया, ठीक है, ये लोग बिल्कुल इस्टोनिया, ये सारे मतलब क्या होते हैं, ये चार सदस्य बनते हैं रिसेंटली। तो पेपर में देखने को मिल सकता है कि रिसेंटली कौन से चार जो देश हैं वो सदस्य बनते हैं बिग कैट अलायंस के, रिसेंटली ऐसा अनाउंसमेंट होता है, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। इसके साथ साथ चलो आपको ये पता होना चाहिए कि भारत कितने रुपए मतलब इसके लिए भारत कितना करोड़ रुपए का वो देगा, मतलब सहायता इसके इस अलायंस में भारत करने वाला है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, क्योंकि पहले तो हम डिस्कस कर चुके हैं, जब इसको लॉन्च किया गया था तब भी हमने बात करी थी, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें हैं, आपको पता होना चाहिए अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट अलायंस। और देखो स्पेशली भारत अगर किसी भी ऐसे इनिशिएटिव को लॉन्च करता है, लेके आता है वर्ल्ड लेवल के लिए, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बनता है सभी पेपर के लिए, ठीक है। तो इसमें आपको पता होना चाहिए। उसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे होने पर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने 9 अप्रैल 2023 को इसको लॉन्च किया था। इसमें पिचानवे बिग कैट रेंज और गैर रेंज देशों की भागीदारी, सभी यूएन के सदस्य बिग कैट अलायंस का सदस्य बनने के बिल्कुल पात्र हैं। और इसमें बिग कैट अलायंस में सात बिल्लियों का जिक्र होता है, जिसमें से सातों बिल्लियां भारत में नहीं है, ये भी याद रखना। भारत में पांच ही देखने को मिलती हैं, बाकी मतलब ये बिल्लियों की कैटेगरी में आते हैं ये जगुआर, पूमा, बाघ, शेर, तेंदुआ, हिम तेंदुआ और चीता, लेकिन भारत में दो नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, इतना याद रख लेना। पांच मतलब भारत में बिल्कुल पाए जाते हैं। इसके साथ साथ आईटी संशोधन अधिनियम 2023 भी चर्चा में है। आईटी एक्ट 2023 लिख के एक बार पढ़ लेना, अमेंडमेंट उसका 2023 का पूरा एक बार पढ़ लेना आप यहाँ पे। लेकिन मेरा यहाँ पे जिक्र करने का, यहाँ पे मेंशन करने का सिर्फ बात ये थी कि भैया जो आज एक हाई कोर्ट ने बिल्कुल स्टक डाउन किया है भाई, मतलब क्या स्टक डाउन किया है, देखो एक पीआईबी का फैक्ट चेक होता है, ठीक है, तो उसको ये कहा है कि ये फैक्ट चेक जो आप लेके आ रहे हो ना ये गलत है, ये सही नहीं है, बस इसी के ऊपर था। बाकी आपको है ना आईटी एक्ट को एक बार खुद से पढ़ लेना है, ठीक है, इतना कुछ उसमें था नहीं ज़्यादा। उसके बाद में बात करेंगे इसरो के बारे में। देखो इसरो के बारे में बेसिक चीज़ें आपको ध्यान रखना है बिल्कुल कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान संगठन, ठीक है, मुख्यालय इसका बेंगलुरु में है। अध्यक्ष अभी के लिए कौन है बिल्कुल पता होना चाहिए आपको। और विक्रम साराभाई को भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक के तौर पे जाना जाता है। और 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को अंतरिक्ष विभाग के अधीन इसका गठन होता है। इसका जो मोटो है जिसको कहते हैं आदर्श वाक्य हिंदी में, वो है मानवता की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। Very very important one day exam के बच्चों के लिए ये बिल्कुल इसका मोटो जरूर पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे कॉलेजियम प्रणाली के बारे में। वही जजों का अपॉइंटमेंट से संबंधित न्यायाधीशों की जो नियुक्ति है और स्थानांतरण का निर्णय करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के सीजीआई और चार वरिष्ठतम न्यायाधीशों का फॉर्म बिल्कुल होता है, ठीक है। न्यायाधीशों की नियुक्ति सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय, तो ये देखो हमने यहाँ पे आर्टिकल पता होना चाहिए कि सर्वोच्च न्यायालय कौन से में, उच्च न्यायालय कौन से में क्या आता है। कुल न्यायाधीश के बारे में बात करें तो अभी पता होना चाहिए कि कुल न्यायाधीशों की संख्या हमारे देश में कितनी क्या है, अभी फुल है वैसे, ठीक है, फुल स्ट्रेंथ के साथ हमारा बिल्कुल यहाँ पे काम चल रहा है अभी। उसके बाद में हम बात करेंगे कॉलेजियम जो है इसका संविधान में कहीं भी कोई उल्लेख नहीं है, ये भी आप बिल्कुल याद रखना। और भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कॉलेजियम के बारे में, वो दूसरे हमारे पीडीएफ मिलेंगे आपको, रिपीटेड न्यूज है, कवर होता रहेगा रिवीजन आपका, ठीक है।
उसके बाद में ये भी रिपीटेड न्यूज़ है बिल्कुल, जो हमारा भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण है, इसका मुख्यालय देखो नई दिल्ली में सभी को पता होगा, लेकिन यहाँ से जो याद रखने की खास बात है वो है खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 के तहत आठ में, ठीक है, आता है। और क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ कहाँ पे हैं इसके, ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना बस, और कौन से मंत्रालय के अधीन ये आता है ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है गाइज। उसके साथ साथ very very important for all examination, जैसे कॉफ़ी और रबड़ दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो कॉफ़ी की खेती के बारे में बात करें तो ये ज़्यादातर कहाँ देखने को मिलेगी, जहाँ अच्छी जल निकासी वाली खनिज युक्त बिल्कुल मिट्टी हो और बिल्कुल छाया में उगाया जाता है। ये तापमान के बारे में बात करें ये ध्यान रखना है। वर्षा आपको पता होना चाहिए कि डेढ़ सौ से एक सौ पचास सेंटीमीटर वर्षा, और तापमान की बात करें पंद्रह से अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, एक दो डिग्री ऊपर नीचे हो जाए कोई इशू वाली बात नहीं है, ठीक है। हाँ, लेकिन इशू की बात सबसे बढ़िया ये है कि भारतीय कॉफ़ी बोर्ड जो है इसका मुख्यालय कहाँ पे है बोर्ड का, ठीक है, वो पता होना चाहिए, और ये कौन से मंत्रालय के अधीन आता है। सबसे खेती की अगर कॉफ़ी की बात करें तो भारत में कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में देखने को मिलती है, और जो फेमस कॉफ़ी की वैरायटियां हैं अरेबिका और रोबस्टा है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट, अब अगर हम बात करें रबड़ के बारे में तो चलो रबड़ के बारे में आपको कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि रबड़ बोर्ड कहाँ पे है भारत में, ठीक है, रबड़ बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पे है। इसी के साथ देखो तापमान पता होना चाहिए आपको, कैसी मिट्टी में होता है। देखो मेनली आपको पता होना चाहिए तापमान और कितनी वर्षा की जरूरत होती है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। इसी प्रकार रबड़ का भी यही पता होना चाहिए हेडक्वार्टर कहाँ पे है और कहाँ कहाँ पे रबड़ की खेती ज़्यादा होती है, ठीक है। उसके बाद में हम बात करेंगे भारत का सबसे बड़ा ब्लास्ट फर्नेंस कहाँ पे है, ये ये कलिंगनगर ओडिशा में है। चर्चा में आया था, बस सिर्फ इतना याद रखना, इतना कुछ खास नहीं है, ठीक है। उसके बाद में R A double P seven Rajasthan परमाणु, ठीक है, विद्युत परियोजना की इकाई सात ने क्रिटिकलिटी हासिल करी है, ठीक है, ये कहाँ, रावतभाटा राजस्थान, ठीक है। और भारत में निर्मित सोलह स्वदेशी, ठीक है, उनमें दबाव बनाने वाली भा, भारी पानी रिएक्टरों की श्रृंखला में ये कौन सा है, तीसरा। तो देखो इसके बारे में मैं एक छोटा सा कटआउट भी शेयर कर दूं, वो एक बार देख लेना कि तीसरे से पहले कौन कौन से हैं, ठीक है। प्लेस इन न्यूज़ की बात करें तो आज मैप में बिल्कुल बैरूत चर्चा में है, ये लेबनान का शहर है, ये लेबनान पड़ता है। मैप में पहले ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, आज बस आपको दिखाना था, दोबारा से चर्चा में है। तो भैया इन एरियाओं को आप बिल्कुल रट के याद रखा करो। ये आपको पता ही होगा रेड सी पड़ता है, ये मेडिटेरेनियन सी पड़ता है, इधर ये दूसरे वाले देश हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रख ला करो कि कौन कौन सा देश है। पर्शियन गल्फ, पर्शियन गल्फ पड़ता है इधर, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं, आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। फिर भी कोई सजेशन सुझाव कमेंट सेक्शन में बिल्कुल आप हमें बता सकते हैं, आप हमारे लिए बहुत महत्व रखते हैं। मिलेंगे नए दिन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.